दक्षिण America, दक्षिण America के बारे में बात कर रहे हैं, नॉर्थ America हम कवर अप कर चुके हैं। तो सबसे पहले जो South America है ये फोर्थ लार्जेस्ट continent है in terms of area. Okay, सबसे बड़ा एशिया है, उसके बाद अफ्रीका है, उसके बाद नॉर्थ America और ये South America. Okay, after Asia, Africa and North America and it is रफली ट्रायंगुलर इन शेप। इसका आकार कैसा है, इसकी आकृति कैसी है, तो त्रिभुज जैसी है। ये कहाँ लोकेटेड है? Situated to the south of North America. North America के दक्षिण में ये सिचुएटेड है और इसका जो अधिकतर हिस्सा है वो सदर्न हेमिस्फीयर से है। ओके, अधिकतर जो हिस्सा है वो सदर्न हेमिस्फीयर में है। इक्वेटर जो है इसको क्रॉस करता है और जो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है इसको क्रॉस करता है। It is surrounded by the Caribbean Sea in the north, Atlantic Ocean in the east, Antarctic Ocean in the south and Pacific Ocean in the west. तो इसके चारों ओर कौन-कौन सी वाटर बॉडीज हैं यहाँ पर आपको ये बताया गया है। North to south, north to south, उत्तर से दक्षिण इसका विस्तार कितना है, 7640 किलोमीटर्स, 7640 किलोमीटर, यानी कि नॉर्थ टू साउथ। और अगर मैं ईस्ट टू वेस्ट की बात करूं तो है 4990 kilometres. South America as well as Mexico, Central America और वेस्ट इंडीज, इनको हम कलेक्टिवली कहते हैं लैटिन America. आपको अच्छे से पता है कि मेक्सिको जो है ये नॉर्थ America में लोकेटेड है। मेक्सिको को सेंट्रल America वाला जो पोर्शन है वहां पर आपकी काफी सारी कंट्रीज लोकेटेड हैं। ओके, वो हम कवर अप कर चुके हैं नॉर्थ America वाले वीडियो में। और वेस्ट इंडीज, इनको हम कलेक्टिवली कहते हैं लैटिन America. ये मैप देखिए, यहाँ पर आपको South America का, अ, South America नजर आता है। यहाँ पर देखो, इस तरफ आपका नॉर्थ अटलांटिक ओशन है, इस तरफ साउथ अटलांटिक ओशन है, यहाँ पर आपका साउथ पैसिफिक ओशन है, इस ओर आपकी कैरेबियन सी है। ये वाले जो कंट्रीज लोकेटेड हैं, okay, between the connecting link between North America and South America, ये जो कंट्रीज हैं आपके ग्वाटेमाला है, होंडर, ये होंडुरस है, कोस्टारिका है, पनामा है, ये वाले यहाँ पर जो आइलैंड्स हैं, क्यूबा है, डोमिनियन रिपब्लिक, ये और जो South America है, इनको हम कलेक्टिवली कहते हैं लैटिन America. ये physical map of South America है। यहाँ पर देखो इसको, यहाँ पर आपके एंडीज माउंटेन्स लोकेटेड हैं। एंडीज माउंटेन्स जो हैं यहाँ पर ये थ्री पार्ट्स में, थ्री पैरेलल रेंजेस में डिवाइड हो जाते हैं आपके। ओके, और उसके बाद जैसे जैसे हम दक्षिण की ओर जाएंगे आप देखेंगे कि सेंट्रल पोर्शन में एंडीज जो हैं ये वाइडेस्ट हो जाते हैं। ये वाला जो पोर्शन है ये यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें इस तरफ ऊपर की ओर यहाँ पर आपके गुआना हाईलैंड्स हैं और यहाँ पर नीचे की ओर आपके ब्राजीलियन हाईलैंड्स हैं ब्राजील में, और यहाँ पर जो बीच में है एक लो लाइंग बेसिन है जो कि आपका अमेज़न रिवर बेसिन है। तो ये है आपका physical map of South America.
मेन कंट्रीज कौन सी हैं आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है South America की मेन कंट्रीज जानना। Argentina, Bolivia, Brazil, Chile, Colombia, Ecuador, Guyana, Paraguay, Peru, Suriname, Uruguay, Venezuela, French Guiana जो कि फ्रांस की ओवरसीज टेरिटरी है। ये सभी जो हैं ये principal countries of South America हैं। Greatest extent north to south 7640 kilometre और ईस्ट टू वेस्ट कितना है 4990 किलोमीटर्स। आइए अब हम एक पॉलिटिकल मैप भी कर लेते हैं और आप कंट्रीज और उनके कैपिटल्स याद रखने की कोशिश करेंगे। देखिए यहाँ पर इस तरह से ऊपर ये नॉर्थ अमेरिका से कनेक्टेड है। यहाँ पर जो लास्ट कंट्री थी हमने पढ़ा था वो पनामा थी और पनामा के थ्रू ही आपका पनामा कनाल बना हुआ था, करेक्ट। उसके बाद पनामा से अगर हम एंटर करते हैं तो हम कौन सी एंट्री कंट्री में एंटर करेंगे? हम एंटर करेंगे कोलंबिया में। ओके, कोलंबिया ये हमारी कंट्री है जिसको हम एंटर करते हैं। और कोलंबिया के बाद, ओके, कोलंबिया के बाद अगर आप ध्यान दें और अगर आप कोलंबिया के राइट में देखते हैं तो नेक्स्ट कंट्री है हमारी वेनेजुएला। और वेनेजुएला में एंजल फॉल्स है जो कि highest waterfall in the world है, ठीक है, highest waterfall in the world है। और उसके बाद यहाँ पर और कंट्रीज हैं गुआना, सुरीनाम और फ्रेंच गुआना। ये जो फ्रेंच गुआना है ये फ्रांस की ओवरसीज टेरिटरी है, फ्रांस की। ओके, चलिए अब हम इस तरफ आ जाते हैं। कोलंबिया के नीचे जाते हैं तो इक्वेडोर आपको मिलेगा और यहाँ से ना इक्वेटर क्रॉस होता है। इक्वेटर क्रॉस होता है तो कौन सी कंट्री है अगर इक्वेटर क्रॉस हो रहा है तो इक्वेडोर। ओके, उसके बाद यहाँ पर नीचे अगर आप आते हैं तो आपको दो कंट्रीज मिलेंगी, पेरू और बोलिविया, ठीक है, पेरू और बोलिविया। और इन पेरू और बोलिविया दो कंट्रीज इनके बॉर्डर पर एक लेक लोकेटेड है जिसका नाम है लेक टिटिकाका। वो जो लेक टिटिकाका है उसकी खास बात यह है कि वो highest navigable lake in the world है। हाईएस्ट नेविगेबल लेक, देखिए हर प्रकार की वाटर बॉडी जो है वो नेविगेबल नहीं होती। नेविगेबल का मतलब होता है कि उसमें ट्रांसपोर्ट पॉसिबल है। तो जो लेक टिटिकाका है वो highest navigable lake in the world है और वो पेरू और बोलिविया के बॉर्डर पर आपका लोकेटेड है। ओके, उसके बाद आप नीचे आते हैं, यहाँ पर फिर हमारी दो कंट्रीज लोकेटेड है, इनके राइमिंग से नाम है पैराग्वे एंड यूराग्वे। ये दो कंट्रीज हमारी लोकेटेड है, पैराग्वे एंड यूराग्वे, ठीक है। यहाँ पर एक और कंट्री लोकेटेड है अर्जेंटीना। ये जो अर्जेंटीना है बहुत ही वर्ल्ड फेमस है फॉर मीट। ओके, यहाँ पर बड़े बड़े कैटल रैंचेस हैं, बहुत ही सिस्टमैटिक ढंग से यहाँ पर जानवरों को पाला जाता है मीट इंडस्ट्री के लिए। यहाँ पर एक कंट्री है हमारी चिली और जो सबसे बड़ी कंट्री है वो है हमारी ब्राजील, ठीक है। अब अगर आप ध्यान से देखें तो ये जो सारी कंट्रीज हैं इनमें से अधिकतर जो हैं उनकी एक कोस्टल बाउंड्री है, ठीक है, वो समुद्र को छूती हैं। केवल ये दो जो कंट्रीज हैं हमारी बोलिविया और पराग्वे, ये कंप्लीटली लैंडलॉक्ड है। इसके अलावा अगर आप बाकी सारी कंट्रीज को देखते हैं तो क्लियरली आप देख सकते हैं कि ऑल these countries, बाकी सारी जितनी भी हैं, they have they have a shore line, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं। ये हमारी सारी कंट्रीज थी।
वेस्टर्न माउंटेन्स, ठीक है, अगर फिजिकली हम क-, इसको South America को डिवाइड करना चाहें तो हम इधर क्या देखते हैं कि वेस्ट में तो हमारे ये माउंटेन्स हैं, यहाँ पर हमारा प्लेन्स वाला रीजन आ जाता है, और यहाँ पर अगर आप नीचे देखें तो यहाँ पर पैटागोनियन डेजर्ट है, पैम्पास है, पैटागोनियन डेजर्ट और पैम्पास वगैरह ये सब कुछ हम कवर करेंगे। वेस्टर्न माउंटेन्स, जो वेस्टर्न माउंटेन्स हैं, they form the second highest mountain system in the world next to Himalayas. Himalayas तो आपको पता है यंग माउंटेन्स हैं, वो सबसे ऊँचे माउंटेन्स हैं, ये सेकंड हाईएस्ट माउंटेन्स हैं, ठीक है। एंडीज माउंटेन सिस्टम, ये जो एंडीज माउंटेन सिस्टम है यहाँ पर है आपकी इकानागुआ 6960 मीटर्स, ये एक्सटिंक्ट वोल्केनो है और ये हाईएस्ट पीक है of the western hemisphere lying in Argentina. Very very important information. Western hemisphere की हाईएस्ट पीक कौन सी है? ये है, और ये कहाँ पर लोकेटेड है? ये कंट्री अर्जेंटीना में लोकेटेड है। जो एंडीज माउंटेन्स हैं ये बहुत सारी कंट्रीज को क्रॉस करके जाते हैं, Venezuela, Colombia, Ecuador, Bolivia, Peru, Chile and Argentina. अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ से स्टार्ट हो जाएँगे आपके वेनेजुएला, कोलंबिया, इक्वेडोर, पेरू, और जितनी नीचे आप जाते जाएँगे आप देखेंगे कि इन कंट्रीज को ये क्रॉस करते हैं। जितनी भी कंट्रीज जो हैं जो टुवर्ड्स द वेस्ट लोकेटेड है उनको ये क्रॉस करते हैं, ठीक है। तो ये हमारी कंट्रीज थी। जो एंडीज रेंज है ये वाइडेस्ट है इन बोलिविया। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब आप नीचे की ओर आते हैं फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ, जो सेंट्रल पोर्शन है बोलिविया वाला, यहाँ पर ये सबसे ज्यादा चौड़े हैं बोलिविया में। उसके बाद three parallel north south ranges of the Andes dominate the western part of Colombia with altitudes between 3000 metres to 5000 metres. यहाँ पर अगर आप देखें ऊपर की ओर अगर हम जाएँ तो ये एंडीज माउंटेन्स है, यहाँ पर क्लियरली नजर आ रहा है। बोलिविया में आकर ये सबसे ज्यादा ब्रॉड हो जाते हैं and slowly tapering then towards the south. Next देखते हैं, नेक्स्ट यहाँ पर क्या दिया हुआ है, यहाँ पर दिया हुआ है चिम्बोराजो। चिम्बोराजो जो है 6310 मीटर ऊँची हाईएस्ट पीक है इक्वेडोर की। Chimborazo 6310 metres is the highest peak of Ecuador. और माउंट ओजस डेल सलाडो ये हाईएस्ट एक्टिव वोल्केनो है वर्ल्ड में, और ये कहाँ पर लोकेटेड है? ये लोकेटेड है अर्जेंटीना में। माउंट ओजस डेल सलाडो लोकेटेड है अर्जेंटीना में। फिर हमारा आ जाता है गुआना हाईलैंड्स। ये कहाँ पर लोकेटेड है? ये नॉर्दर्न पार्ट ऑफ ब्राजील में लोकेटेड है और इन कंट्रीज में गुआना, सुरिनाम और फ्रेंच गुआना यहाँ पर फैले हुए हैं। ये हाईलैंड्स हैं up to 5000 metre high and are densely forested region. यहाँ पर है आपका पिकोडा नेबलिना, पिकाडो नेबलिना। हाइट कितनी है इसकी? 3014 मीटर्स। ये ब्राजील की हाईएस्ट पीक है इन द हाईलैंड्स। ओके, और यहीं पर जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो गुआना हाईलैंड्स है वहीं पर आपका highest waterfall Angel Falls located है। एक बार इसके बारे में देखते हैं मैप में। यहाँ पर हमारे गुआना हाईलैंड्स आपके लोकेटेड हैं, यहाँ पर ब्राजीलियन हाईलैंड्स लोकेटेड हैं और इन दोनों के बीच में आपका अमेज़न बेसिन रिवर, अमेज़न बेसिन है। ये ब्राजीलियन शील्ड है। यहाँ पर सबसे बड़ा कंट्री जो है South America का वो लोकेटेड है ना, ब्राजील। ओके, तो ये देखिए यहाँ पर है आपके गुआना हाईलैंड्स जिसके बारे में भी हमने बात की। नेक्स्ट चलते हैं हम, नेक्स्ट है हमारे ब्राजीलियन हाईलैंड्स। ब्राजीलियन हाईलैंड्स भी मैंने आपको अभी दिखाया, यहाँ पर आपके लोकेटेड है ब्राजीलियन हाईलैंड्स। अब इनकी विशेषता देखते हैं क्या है। Rising from Brazil's Atlantic coast and levels off into high towards the western side of Brazil. Mines में काफी रिच एरिया है ये। कॉफी प्लांटेशन बहुत फेमस है यहाँ पर। आप ब्राजीलियन कॉफी आपने सुना होगा, ब्राजील की कॉफी काफी फेमस है और Brazil major producer in the world है। और यहाँ पर कैटल रैंचेस भी काफी फेमस हैं। Highland region is characterized by coniferous forest while the drier region is covered with savanna like grassland, जिनको कि हम कैंपोज कहते हैं। ये ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स हैं। ओके, फिर हमारा बोलिवियन प्लेटो है जिसको हम ऑल्टी प्लानो भी कहते हैं। Example of intermontane plateau which lies between two chains of Andes mountains in Bolivia. और ये जो रीजन है it has rich deposits of tin. ये है आपका यहाँ पर कहीं आपका लोकेटेड होगा। और ये देखिए टेरा डेल फ्यूगो जिसके बारे में मैंने आपको बताया। आगे चलते हैं, आगे है हमारा मैटोग्रासो प्लेटो। ये मैटोग्रासो प्लेटो क्या है? ये हाईलैंड्स ऑफ ब्राजील है। उसके बाद बात करते हैं ग्रैंड चैको के बारे में। ग्रैंड चैको जो है ये ग्रेट लोलैंड है, centred on western Paraguay, northern Argentina and south eastern Bolivia. यहाँ पर आपके वार्म टेम्परेट फॉरेस्ट हैं and grasslands to the south of selvas. Dry scrubland used mainly for cattle rearing. Selvas के बारे में आपने सुना होगा। सेल्वास जो है ये इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट हैं, इनको लंग्स ऑफ द अर्थ कहते हैं क्योंकि ये काफी ऑक्सीजन जनरेट करते हैं धरती के लिए, जो बहुत ही जरूरी है। और ये जो अमेज़न रिवर है उनके पास पाए जाने वाले फॉरेस्ट हैं जो very very rich in biodiversity हैं सेल्वास। तो in selvas it has warm temperate forest and grassland to the south of selvas. Selvas के दक्षिण में अगर आप जाते हैं वहां आपको ग्रैंड चैको मिलेगा। और ग्रैंड चैको का मतलब क्या है? It means the hunting land in the local language. यहाँ पर देखो ग्रैंड चैको रीजन आपको दिखाया गया है, ये कौन-कौन सी कंट्रीज में फैला हुआ है। बोलिविया का कुछ पोर्शन इसने कवर किया है, कुछ पराग्वे का पोर्शन किया है और कुछ कवर अप किया है इसने अर्जेंटीना का portion, Gran Chaco region. Atacama desert, Atacama desert जो है ये कोस्टल डेजर्ट है इन चिली। ओके, World's driest desert है। वर्ल्ड्स ड्राइएस्ट डेजर्ट क्यों है ये? वर्ल्ड्स ड्राइएस्ट डेजर्ट है ये, it contains a large number of salt lakes क्योंकि ये रेन शैडो एरिया में पड़ता है। ये जो रीजन है ये rich in gold, nitrate, copper and sulphur है। नेक्स्ट है हमारे पैम्पास। पैम्पास जो है ये वास्ट माउंटेनस टेम्परेट ग्रासलैंड्स हैं। जिस तरह से प्रेरीज टेम्परेट ग्रासलैंड्स हैं आपके, स्टीप्स टेम्परेट ग्रासलैंड्स हैं, ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स टेम्परेट ग्रासलैंड्स हैं, उसी प्रकार से पैम्पास हैं। They are vast monotonous, sorry they are vast monotonous temperate grasslands और ये कवर करते हैं about 20% area of Argentina's heartland. तो पैम्पास कहाँ पर लोकेटेड है? ये अर्जेंटीना में लोकेटेड है। One of the world's greatest agricultural region है अनाज उगाने के लिए और बीफ इंडस्ट्री के लिए। यहाँ पर बहुत ही न्यूट्रिशियस ग्रास पाया जाता है और क्योंकि यहाँ पर न्यूट्रिशियस ग्रास पाया जाता है इसलिए यहाँ पर आपके कैटल रेयरिंग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कमर्शियल ग्रेजिंग यहाँ पर कराई जाती है। अल्फा अल्फा जो है ये उस ग्रास का नाम है, अर्जेंटीना में है ये, ओके। और अर्जेंटीना और यूराग्वे ये जाने जाते हैं ह्यूज एस्टेट्स के लिए, जिनको एस्टेंशियाज कहते हैं, जहां पर जानवर पाले जाते हैं मीट इंडस्ट्री के लिए, ओके। बहुत ही सिस्टमैटिक और ऑर्गेनाइज्ड ढंग से वहां पर होता है। जो आपने फिल्मों में काउ बॉयज देखे हैं वो आप यहाँ पर पाएंगे। ये देखिए यहाँ पर हमारे अर्जेंटीना में पैम्पास लोकेटेड है, ये एंडीज है, एंडीज के पीछे यहाँ पर पेटागोनिया है, पेटागोनिया में आपका पेटागोनियन डेजर्ट पड़ेगा। Atacama desert, Atacama desert is located here, जो अभी हमने बात की कि चिली में लोकेटेड है and is the driest desert in the world. Patagonian plateau, Patagonian plateau जो है Piedmont plateau of southern Argentina, rain shadow region में लोकेटेड है with little rain called Patagonian desert. ये ग्रेजिंग के लिए फेमस है, grazing land for sheep and cattle, okay. आगे चलते हैं अमेज़न रिवर। अब हम बात करते हैं South America के रिवर्स के बारे में। अमेज़न रिवर यहाँ पर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये शुरू कहाँ से होती है? ये एंडीज माउंटेन से स्टार्ट होती है पेरू में। माउथ, माउथ कहाँ पर है? माउथ यानी कि नदी कहाँ पर खत्म होती है? It finishes in the Atlantic Ocean. Length कितना है? लेंथ देखिए जबरदस्त लेंथ है, 6500 किलोमीटर लॉन्ग है। परंतु क्या ये वर्ल्ड की सबसे लंबी नदी है? जी नहीं, वर्ल्ड की सबसे लंबी नदी जो है नील नदी है, ओके। इजिप्ट को हम गिफ्ट ऑफ द नाइल कहते हैं। River flowing through Peru and Brazil to the Atlantic Ocean. World's second longest river है after Nile, but it is the greatest in volume. अगर हम वाटर कैरिंग कैपेसिटी की बात करें तो ये फिर it has the greatest volume. इसकी जो लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी, लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी क्या है अमेज़न रिवर की, वो है आपकी मेडीरा। ये मेडीरिया जो है इसकी लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है, सहायक नदी है। River basin is covered with dense equatorial forest which are locally called selvas, equatorial rain forest, okay. इसके आसपास वाले एरिया में मिलेंगे। Very very rich in biodiversity. Rubber was first discovered in its wild state as para rubber in the Amazon basin.
ये देखिए यहाँ पर हमें अमेज़न रिवर दिखाई गई है, ओके, और अमेज़न रिवर फाइनली कहाँ पर एंड होती है? Is going to end in the Atlantic Ocean. और यहाँ पर देखिए पूरे ब्राजील को ये पानी दे रही है, यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं। Orinoco river, Orinoco river basin ये कहाँ स्टार्ट होती है? ये स्टार्ट होती है गुआना हाईलैंड्स में, enters the Atlantic Ocean via huge delta. River basin is covered with llanos savanna like vegetation. ये लैनोज क्या है? लैनोज जो है ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स हैं, ओके, सवाना लाइक वेजिटेशन है। Angel Falls highest in the world is located on the river. उसके बाद है हमारा मैगडलीना रिवर बेसिन, ये भी एंडीज माउंटेन से स्टार्ट होती है। Caribbean Sea at the Colombian city of Colombian city of Barranquilla. It flows through the Rift Valley between uh, Cordillera Oriental and Cord- uh, Cordillera Occidental of the Andes Mountain. Oil is found in the Caribbean coastal lowlands of the river basin. Okay, आगे चलते हैं। रिवर बेसिन में नेक्स्ट हम करेंगे पराना रिवर बेसिन। पराना जो है मेन रिवर है और पराग्वे जो है वो इसकी ट्रिब्यूटरी है। ओके, पराना रिवर कहाँ स्टार्ट होती है? ब्राजीलियन हाईलैंड में स्टार्ट होगी। उसके बाद it flows through Brazil, Paraguay and Argentina and forms the boundary between Paraguay and Brazil. बहुत इंपॉर्टेंट है ये। World's largest waterfall in terms of volume, अगर वॉल्यूम की बात करें तो वर्ल्ड्स लार्जेस्ट, ओके, ये कहां पर लोकेटेड है? यहां पर आपका दिया है और आपके वाटरफॉल का नाम भी दिया हुआ है। It serves as an outlet to the sea for Paraguay. उसके बाद है यहाँ पर आपका इटाइपू, इटाइपू डैम है ये, the largest dam of South America. Itaipu जो है ये largest dam of South America है, ये इसी नदी पर, पराना नदी पर आपका लोकेटेड है। La Plata nearly 30 kilometre long estuary है which looks like a river. It lies between Uruguay and Argentina. Okay, आगे हम बात करते हैं गल्फ्स की, पेनिनसुलास की और स्ट्रेट्स की। ओके, गल्फ क्या होती है? गल्फ खाड़ी होती है। उसके बाद पेनिनसुला क्या होता है? पेनिनसुला आपका प्रायद्वीप होता है और स्ट्रेट होते हैं जल डमरू मध्य। Gulf of Guayaquil, okay, Gulf of Guayaquil ये वेस्ट ऑफ इक्वेडोर है in the Pacific Ocean. Gulf of Penas, Gulf of Penas जो है ये लोकेटेड है in southern Chile in the Pacific Ocean. Gulf of San Jorge east of Argentina Atlantic Ocean में लोकेटेड है। Gulf of San Matias located है north of Valdez in the Atlantic Ocean. और Taitao Peninsula it is surrounded by Gulf of Penas and the Pacific Ocean in southern Chile. यहां पर हमने जितनी गल्फ्स की बात की वो सारी दी हुई है। यहाँ पर आप देखो गल्फ ऑफ पनामा दिया है, गल्फ ऑफ पारिया आपका दिया हुआ है, गल्फ ऑफ सेंट मैटियास दिया हुआ है, Gulf of San Jorge, Gulf Strait of Magellan है, गल्फ ऑफ पेनास, सभी यहाँ पर आपके मेंशन्ड हैं।
Valdez peninsula, Valdez peninsula कहां पर है? ये lowest part of South America है, surrounded by Gulf of San Matias, Gulf of San Jose and Gulf of Neuro and the Atlantic Ocean. उसके बाद नेक्स्ट है हमारा मैगलन स्ट्रेट। मैगलन स्ट्रेट जो है it separates southern end of South America the Terra del Fuego. और ड्रेक पैसेज जो है, Drake Passage it is a strait between South America and Antarctica. अगर आप ध्यान से देखिए तो यहां पर आपको नजर आता है ड्रेक पैसेज और यहां पर आपको नजर आता है स्ट्रेट ऑफ मैगलन। नेक्स्ट है हमारा मारकाइबो झील। मारकाइबो झील के बारे में बात करते हैं, लेक मारकाइबो। अब यहाँ पर देखो 12,950 स्क्वायर किलोमीटर साइज दिया हुआ है। ये नॉर्थ ऑफ वेनेजुएला लोकेटेड है। It is one of the major oil producing regions. और साथ ही साथ साइज देखो आपको पता चलेगा largest lake of South America है ये। Lake Titicaca 12,500 feet above sea level है। ये situated between Bolivia and Peru है और ये highest navigable lake in the world है। समुद्र तल से 12,500 फीट ऊपर स्थित है लेक टिटिकाका, बोलिविया और पेरू के बीच में, उनकी बाउंड्री लाइन पर लोकेटेड है। अच्छा खासा बड़ा लेक है और दुनिया की सबसे अधिक नौका चलाए नहीं, सबसे अधिक ऊंचाई पर, दुनिया की सबसे अधिक ऊंचाई पर, ओके, ऊंचाई पर नौका चलाई जाती है यहाँ। लेक पोपो, लेक पोपो जो है it lies in the Altiplano high plateau between the Andes mountain chain in Bolivia. उसके बाद है हमारा गैलापागोस आइलैंड, ठीक है, गैलापागोस द्वीप समूह। They lie to the west of South America mainland and is a part of Ecuador, home of many unique species of reptiles, turtles, birds and fishes. Okay, यहाँ पर आप देखिए आपको नजर आएंगे, ये रहा आपका लेक टिटिकाका जो हमने बताया, एक ये लेक पोपो भी है। उसके बाद यहाँ पर आपके जनरल डी कैनेरा, ये सारे के सारे लोकेटेड हैं। ओके, यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर आपको दिया गया है लेक मार्का माराकिबियो। अभी हमने जो बात की थी इन आइलैंड्स के बारे में जो रेप्टाइल्स वगैरह के लिए काफी फेमस है, वो यहाँ पर लोकेटेड है गैलापागोस आइलैंड। और इसी के साथ ये वीडियो प्रेजेंटेशन खत्म होती है। I wish you all the best. Thank you for watching. Bye bye.